Hello दोस्तों, welcome to the YouTube channel GCA। पिछली क्लास में हम लोगों ने Branch Accounting स्टार्ट किया था, जिसमें हम लोगों ने Branch Accounting का इंट्रोडक्शन पढ़ा था एंड हम लोगों ने डेटर सिस्टम को स्टार्ट किया था, जिसमें हम लोगों ने Branch Accounting बनाना सीखा था एट कॉस्ट पे, और ये Branch Accounting का फॉर्मेट था और जर्नल एंट्रीज रह गया था, तो जर्नल एंट्रीज को आप अभी नोट कर लीजिए। और आज की क्लास में हम लोग Branch Accounting at invoice price पे बनाना सीखेंगे। पिछली क्लास में मैंने आपको कहा था कि जब कभी भी आप Branch Accounting at invoice price पे बनाएंगे तो थोड़ा सा आपको एक अर्थमेटिकल कैलकुलेशन करना होगा, जिसमें मैंने आपको यहाँ तक पढ़ाया था, जिसमें आपको Invoice Price वगैरह निकालना सिखाया था। तो अगर आपने Invoice Price वगैरह निकालना सीखना है या फिर Branch Accounting सिंपल वाला भी सीखना है, मतलब Branch Accounting एट कॉस्ट पे जानना है, तो आप फर्स्ट पार्ट पहले देख लीजिए, उसके बाद सेकंड पार्ट देखिए इसका। और जिसने फर्स्ट पार्ट देख रखा है या फिर Branch Accounting at cost price जिनको बनाना आता है तो उनके लिए ये video फिर ठीक है। तो आज की क्लास में हम लोग Branch Accounting at invoice price बनाना सीखेंगे। उससे पहले एक छोटा सा हम लोग कैलकुलेशन कर लेते हैं। आप ये क्वेश्चन नोट डाउन कर लीजिए, जैसे goods sent to branch at cost plus 25% और Invoice Price 25,000 है। अब इस क्वेश्चन में अगर आपको प्रॉफिट निकालना है एंड कॉस्ट प्राइस निकालना है तो कैसे करके निकालेंगे? तो लेट कॉस्ट भी 100 आप ले लीजिए, इसका मतलब प्रॉफिट हुआ 25 रुपये। कैसे? क्योंकि आप देखिए ऊपर में कॉस्ट प्लस 25% लिखा हुआ है, तो 100 का अगर आप 25% निकालेंगे, क्योंकि मैंने कॉस्ट को 100 माना है, तो 100 का 25% इक्वल टू 25 हुआ and cost plus profit equal to होता है invoice price. So invoice price is nothing but cost plus profit, आप ये याद रखिएगा। आप सेल प्राइस भी कह सकते हैं, बट गुड्स को अभी ब्रांच में सेंड किया जा रहा है एंड then जब ब्रांच उसको बेचेगा तो वो सेल प्राइस कहलाएगा, इसलिए फ़िलहाल इसको हम लोग Invoice Price का नाम दे रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर Invoice Price 25,000 है और मुझे डायरेक्टली अगर प्रॉफिट निकालना है तो 25,000 इंटू प्रॉफिट, यहाँ पर आप देखिए कि जब कॉस्ट 100 था तो प्रॉफिट जो है 25 है, तो मुझे अब यहाँ पर प्रॉफिट निकालना है 25,000 में से, तो जो प्रॉफिट का अमाउंट है उसको आप ऊपर रखिए और Invoice Price को आप नीचे रखिए, मतलब टोटल जो भी आएगा उसको आप नीचे रखिएगा तो आपका प्रॉफिट बड़ी आसानी से निकल जाएगा। मतलब 100 में 25 ऐड करके उसको आपको नीचे रखना है। और अगर कॉस्ट निकालना है तो सिंपली 25 में से 5 माइनस करके 20 भी आ सकता है, लेकिन अगर आपको ऐसे मल्टीप्लाई करके निकालना है तो 25,000 और कॉस्ट यहाँ पर 100 है तो जो निकालना है उसको आपको ऊपर रखना है एंड then total को नीचे रखना है। तो इस तरीके से कॉस्ट भी आपका आ जाएगा 20,000। तो ये कुछ कैलकुलेशंस हम लोगों ने पिछली क्लास में भी किया था और आपके बुक में दे भी रखा होगा, तो उसको आप थोड़ा सा अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि कभी-कभी इस पर कुछ क्वेश्चंस आते हैं तो आप लोग मिस्टेक कर जाते हैं।
इसके बाद मैं आपको एक और क्वेश्चन दिखा रहा हूँ अभी, आप उसको भी नोट डाउन कर लीजिए और ख़ुद से बनाइए। वैसे उसका सॉल्यूशन भी नीचे में है, बट आप पहले क्वेश्चन देख लीजिएगा और बनाइएगा। ये वो क्वेश्चन है। और एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में कभी-कभी दे देते हैं, फाइव मार्क्स का थोड़ा सा कैलकुलेशन है, मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। कुछ अदर भी इसमें आ सकता है। जैसे आप क्वेश्चन लिखिए, ऐसा क्वेश्चन आता है जैसे से कि twenty five percent on cost price equal to twenty five percent on cost price equal to ये Invoice Price का कितना परसेंट होगा, मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट अगर कॉस्ट प्राइस है तो Invoice Price का कितना परसेंट होगा, ये आपको कैलकुलेट करके दिखाना है। यहाँ पे परसेंट का जो अमाउंट है वो चेंज भी हो सकता है, जैसे ट्वेंटी परसेंट, सिक्सटीन परसेंट कुछ भी। तो देखिए इसको कैसे आप सॉल्व करेंगे। यहाँ पे भी कॉस्ट एज्यूम कर लीजिए हंड्रेड, तो प्रॉफिट पच्चीस हो गया, इसका मतलब Invoice Price कितना हो गया एक सौ पच्चीस। उसके बाद आप simply percentage of profit on invoice price निकाल लीजिए, तो percentage of profit on invoice price equal to क्या आना चाहिए, तो प्रॉफिट को आप ऊपर रखिए, Invoice Price को आप नीचे रखिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए हंड्रेड से, तो आपका आ जाएगा। सो अगर उल्टा भी क्वेश्चन दे रखा होगा, जैसे twenty five percent on invoice price equal to how much on cost price, तो उसको भी आप इसी तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये भी एक क्वेश्चन कभी-कभी कैलकुलेशन एग्जाम में आता है। तो देखिए इस तरीके से ट्वेंटी परसेंट आया। सो आप कह सकते हैं कि अगर पच्चीस परसेंट कॉस्ट प्राइस का है तो इसका मतलब twenty percent on invoice price. So twenty five percent on cost equal to twenty percent on invoice price. ये कैलकुलेशन भी आपको याद रखना है, हो सकता है आपको एग्जाम में दे दे। हम लोग ऐसा करते हैं, Invoice Price पे एक क्वेश्चन करते हैं। ये क्वेश्चन है, इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिए और इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन का हम लोग ऐसा करेंगे, Branch Account बनाना सीखेंगे अभी। तो चलिए शुरू करते हैं। Branch Account का ये फॉर्मेट रहेगा, इसमें एक तरफ डेबिट और एक तरफ क्रेडिट, क्रेडिट पर्टिकुलर अमाउंट तो रहता ही है। मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले ब्रांच में जितने भी एसेट्स हैं उनको आपको डेबिट साइड में लिखना होता है टू बैलेंस ब्रॉट डाउन करके। तो आप देख लीजिए कि यहाँ पे कौन-कौन से एसेट्स हैं, मुझे तो कुछ नहीं दिख रहा, तो फिर भी दो चीज़ें आपको लिखनी है। एक तो डेटर आप लिख दिया कीजिए और एक स्टॉक, मतलब स्टॉक और डेटर ऐसे। तो यहाँ पर है नहीं तो नील, क्योंकि जनरली ब्रांच में स्टॉक एंड डेटर का ही बैलेंस होता है, तो यहाँ पर मैंने नील लिख दिया, ना नहीं भी आप चाहें तो लिख सकते हैं। इसके बाद जो सेकंड स्टेप था उसमें to goods sent to branch, जितना भी गुड्स हेड ऑफिस के द्वारा ब्रांच को भेजा गया है वो यहाँ पर लिखना है। लेकिन यहाँ पर जो है क्वेश्चन वो Invoice Price वाला गुड्स है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि goods sent to branch thirty thousand है, उसको हम लोगों ने लिख दिया।
एंड ब्रांच का जो एक्सपेंसेस है जो पे किया गया है यहाँ पर हेड ऑफिस के द्वारा वो 2500 है। तो टू बैंक अकाउंट करके आप यहाँ पर 2500 लिख दीजिए। जनरली पांच ही चीज़ों को हम लोग लिखते हैं, तीन चीज़ें तो आ गई। अब चौथी चीज़ यहाँ पर हम लोगों को लिखनी है कि कितना कैश ब्रांच ने हेड ऑफिस को भेजा, how much cash being remittances by head office by branch to head office. ये तो जनरली ये एज्यूम किया जाता है कि जो भी कैश सेल हुआ होगा वो डायरेक्टली हेड ऑफिस को चला गया होगा और जितना भी कलेक्शन डेटर से होता है वो भी हेड ऑफिस को भेज दिया जाता है। तो यहाँ पर कैश सेल्स जो है वो क्वेश्चन में साफ साफ गिवन है 6500 और कलेक्शन फ्रॉम डेटर गिवन नहीं है तो उसको वर्किंग नोट हम लोग करेंगे। बीच में फिर आपको कुछ स्पेस छोड़ देना है। उसके बाद नीचे में जो भी क्लोजिंग बैलेंस है एसेट्स का उसको आपको लिखना है। जैसे कि स्टॉक और डेटर का क्लोजिंग बैलेंस गिवन है क्वेश्चन में तो उसको यहाँ पर लिख देते हैं। ये स्टॉक ऊपर में था तो स्टॉक और डेटर का क्लोजिंग बैलेंस हम लोग यहाँ पर लिख देते हैं। तो देखिए स्टॉक गिवन है, कितना है स्टॉक 7500, 7500 आप क्वेश्चन के लास्ट लाइन में देखिए। एंड then debtor का जो बैलेंस है वो क्लोजिंग डेटर 6000 है तो उसको लिखेंगे। बट इससे पहले हम लोग ऐसा करते हैं कि एक डेटर अकाउंट भी बना लेते हैं जिससे हम लोगों को ये पता चलेगा कि डेटर से हमें कितना पैसा कलेक्ट हुआ है। I hope कि आपको डेटर अकाउंट बनाना आता होगा और अगर नहीं आता डेटर अकाउंट बनाना तो बड़ा सिंपल है। जितने भी जिन बातों से भी डेटर का बैलेंस बढ़ेगा उनको आपको डेबिट में लिखना है और जिन बातों से डेटर का बैलेंस कम होगा उनको आपको क्रेडिट में लिखना है। तो मैं ऐसा करता हूँ, अभी आपको बना के दिखा देता हूँ एक डेटर अकाउंट। और यहाँ पर जो डेटर है वो है 6000, तो फ़िलहाल मैं यहाँ पर 6000 लिख देता हूँ। तो ये हो गया 13500 और मैं एक छोटा सा डेटर अकाउंट अभी बना लेता हूँ। इसको पहले हम लोग थोड़ा सा बंद कर देते हैं। तो टोटल पांच चीज़ें मैंने आपको पिछली क्लास में कहा था लिखने के लिए, तो ये टोटल पांच चीज़ें हो गई। अब जब कभी भी आप branch account at invoice price बनाएंगे तो आपको लोडिंग रिमूव करना होता है, उसको मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। पहले मैं आपको डेटर अकाउंट छोटा सा बना के यहाँ पर दिखा देता हूँ। जैसे ब्रांच डेटर अकाउंट ये हम लोग इसलिए बना रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन में ये गिवन नहीं है कि कितना पैसा डेटर से हमें मिला है, इस वजह से हमें डेटर अकाउंट बनाना पड़ा। या ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस भी अगर डेटर का नहीं गिवन होगा तो भी आपको डेटर अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो बैलेंस ब्रॉट डाउन, डेटर का ओपनिंग बैलेंस तो नील है, कुछ गिवन नहीं है तो नील हम लोगों ने एज्यूम कर लिया। इसके डेबिट में जिन बातों से डेटर बढ़ेगा वो लिखना है और क्रेडिट में जिन बातों से डेटर कम होगा वो लिखना है। एंड बैलेंस कैरिड डाउन को क्रेडिट साइड में लिखना है। तो बैलेंस कैरिड डाउन तो क्वेश्चन में गिवन है, क्लोजिंग बैलेंस 6000 वो गिवन है। अब डेटर बढ़ता कैसे है, तो जब कभी भी हम लोग उधार बेचेंगे तो डेटर बढ़ेगा, तो यहाँ पे आप टू सेल्स अकाउंट लिखेंगे। मैंने क्रेडिट सेल बल लिख, लिख दिया आपको समझाने के लिए, वैसे आप सेल्स अकाउंट ही लिखिएगा, क्रेडिट को काट दीजिएगा, ठीक। एंड यहाँ पर आप देखिए कि सेल्स जो है क्रेडिट सेल्स वो है 16,000, ओके, और कोई भी ऐसा आइटम नहीं है, जैसे बैड डेट्स होता तो उसको डेटर के क्रेडिट में लिख देते। अब यहाँ पर आप लिख दीजिए बाय कैश अकाउंट, जो भी कलेक्शन हुआ डेटर से वो बैलेंसिंग फिगर से आ जाएगा। जैसे यहाँ देखिए ये सोलह हज़ार टोटल है इधर, इस सोलह हज़ार में से फिर इधर क्रेडिट साइड का छः हज़ार आप माइनस कीजिए तो इसका ये मतलब हुआ कि डेटर से जो कलेक्शन हुआ वो दस हज़ार का हुआ। और इसमें आप वर्किंग नोट करके दे दीजिएगा इसको बैलेंसिंग फिगर, ये हमने बैलेंस करके टेन थाउजेंड निकाला। अब ये टेन थाउजेंड जो है उसको आपको लिखना है बाय कैश में फ्रॉम डेटर, जो हम लोगों ने Branch Account में लिखा था वो आपको यहाँ पर लिखना है टेन थाउजेंड। इसके बाद जब कभी भी आप ये होने के बाद जब कभी भी आप branch account at invoice price पे बनाएंगे, क्वेश्चन में जैसे गिवन है पहले वाले लाइन में goods sent to branch at cost plus twenty five percent, इसका मतलब ये Invoice Price है, तो आपको लोडिंग रिमूव करना पड़ेगा। कहाँ कहाँ से, तो मैं रेड कलर से इसको टिक लगा देता हूँ। जहाँ कहीं भी स्टॉक होगा तो उसका आपको लोडिंग रिमूव करना होगा ऑपोजिट साइड में। जैसे ओपनिंग स्टॉक है तो उसका उल्टा इधर आपको करना होगा। जब कभी भी हम लोग ओपनिंग स्टॉक का लोडिंग रिमूव करते हैं तो लिखते हैं बाय स्टॉक रिजर्व अकाउंट, चूँकि यहाँ पे है नहीं, अगर जो भी अमाउंट होता यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि ये हम लोगों ने इसलिए लिखा है क्योंकि ये हम लोग लोडिंग को हटा रहे हैं। लोडिंग का मतलब यहाँ पर मार्जिन हो गया कि उस स्टॉक में कितना प्रॉफिट शामिल है। तो ओपनिंग स्टॉक का जब कभी भी आप लोडिंग रिमूव करेंगे तो क्रेडिट में लिखेंगे, यहाँ पे है नहीं, इसको भी टोटल कर लेते हैं सोलह हज़ार पाँच सौ। And goods sent to branch का भी जहाँ कहीं भी जिस भी ट्रांजैक्शन में स्टॉक आएगा उसका लोडिंग आपको रिमूव करना है। गुड्स सेंड टू ब्रांच का लोडिंग रिमूव करने के लिए हम लोग गुड्स सेंड टू ब्रांच ही लिखते हैं। स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक का लोडिंग रिमूव करने के लिए हम लोग स्टॉक रिजर्व लिखते हैं और लोडिंग हमेशा अपोजिट साइड में हटता है। तो जैसे यहाँ देखिए तीस हज़ार है और कितना लोडिंग है तो पच्चीस परसेंट है, तो पच्चीस बटा एक सौ पच्चीस कर दीजिए। अभी मैं आपको वही कैलकुलेशन सिखा रहा था। और यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक का लोडिंग हटाने के लिए आपको लिखना होगा stock reserve account opposite side में, मतलब क्रेडिट में है तो डेबिट में आप लिखेंगे। जैसे सात हज़ार पाँच सौ है तो सात हज़ार पाँच सौ इंटू में पच्चीस बटे एक सौ पच्चीस। प्रॉफिट और स्टॉक रिजर्व का मतलब हुआ कि इस सात हज़ार पाँच सौ में कितना प्रॉफिट शामिल है। इसको हटाते क्यों हैं, सो that कि एग्जैक्ट प्रॉफिट और लॉस निकल सके। इसको भी हम लोग बाद की क्लासेस में डिस्कस कर, कर लेंगे कि क्यों एग्जैक्टली प्रॉफिट को हटाते हैं। अब आप टोटल कर दीजिए यहाँ पर, तो जब आप इसको टोटल करेंगे तो देखिए ये सोलह हज़ार पाँच सौ है और छः हज़ार बाईस हज़ार पाँच सौ हो गया और बाईस हज़ार और आपको यहाँ पर तेरह हज़ार पाँच सौ ऐड करना है, तो मैं कर लेता हूँ इसको। एंड लोडिंग हम लोग क्यों हटाते हैं ये मैंने अभी आपको बताया कि एग्जैक्ट प्रॉफिट और लॉस निकालने के लिए हटाते हैं। तो ये टोटल हो गया छत्तीस हज़ार। अब इस छत्तीस हज़ार में से इधर का सारा आइटम माइनस कर दीजिए, तो इधर का अगर आप माइनस करेंगे तो प्रॉफिट आ जाएगा। तो यहाँ पर आप लिखेंगे टू ब्रांच प्रॉफिट एंड ब्रांच प्रॉफिट लिखने के बाद इस प्रॉफिट को हम लोग ट्रांसफ़र कर देंगे general profit and loss account में। तो ये माइनस करके 2000 आ जाएगा, आप चेक कर लीजिएगा। तो फिर यहाँ पर लिखेंगे transfer to general PL. So this was the branch account at cost. मैं एक बार आपको फिर से समझा देता हूँ और यहाँ पर लिख दिया, मैं अभी आपको बता देता हूँ। ये जो Branch Account बनाया हम लोगों ने, ये branch account at invoice price बनाया, क्योंकि क्वेश्चन में पहले लाइन में ही गिवन है कि good sent to branch at cost plus 25। तो ऐसे question invoice price, invoice price वाले क्वेश्चन में Branch Account में हमें लोडिंग को हटाना पड़ता है। लोडिंग का मतलब स्टॉक में जो प्रॉफिट शामिल है उस प्रॉफिट को अपोजिट साइड में हटाना पड़ता है। तो ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक का लोडिंग रिमूव करने के लिए हम लोग स्टॉक रिजर्व लिखते हैं और गुड्स सेंड टू ब्रांच का लोडिंग हटाने के लिए हम लोग गुड्स सेंड टू ब्रांच ही लिखते हैं। और लोडिंग कैसे हटेगा, जैसे 25% है तो 25 अपॉन 125 कर लीजिए, अगर 30% है तो 30 अपॉन 130 कर लीजिए। ध्यान रहे कि ये कॉस्ट प्लस होना चाहिए। अगर ऑन Invoice Price होगा तो फिर तो आपको नीचे प्लस करके नहीं 100 ही केवल लिखना है। जैसे यहाँ पे twenty five percent on invoice price होता तो 25 अपॉन में 100 ही आपको लिखना था। तो आप इस क्वेश्चन को एक दो बार अच्छे से देख लीजिए। और मैं ऐसा करता हूँ, एक थोड़ा सा टफ सा क्वेश्चन आपके सामने अभी रखता हूँ, इसको भी आप ध्यान से देखिए। ये क्वेश्चन है, इसको आप रोक कर वीडियो को आप पढ़ लीजिए अच्छे से। और ये थोड़ा सा बड़ा सा क्वेश्चन है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये अच्छा क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पे भी कॉस्ट प्लस 25% है तो ऊपर में हम लोग लिखेंगे Branch Account एंड ब्रैकेट में आप डाल दीजिएगा एट Invoice Price, और जो भी डेट होगा वो भी आप यहाँ पर लिखिएगा कि क्वेश्चन में जो डेट है, हालांकि मैंने लिखा नहीं है यहाँ पे डेट, तो अगर 31 मार्च होता तो for the year ending on 31 March 2000 जो भी डेट होगा वो आप यहाँ पर लिखेंगे। एंड क्रेडिट एंड डेबिट तो आपको लिखना है। और इसके बाद यहाँ पर अमाउंट आएगा, दोनों तरफ अमाउंट लिखेंगे एंड then particulars आपको लिखना है। क्वेश्चंस में आपको बस ये ध्यान रखना है कि लोडिंग हटाना है या नहीं हटाना है, स्टॉक जो है वो लोडेड प्राइस पे है या कॉस्ट प्राइस। कभी-कभी क्वेश्चन में क्या करते हैं कि स्टॉक के बगल में लिख देते हैं एट कॉस्ट, तो वो फिर उस पर आपको लोडिंग नहीं रिमूव करना है। यहाँ पर आप देखिए कि बैलेंस ब्राउट डाउन लिखेंगे सबसे पहले, तो जितने भी एसेट्स हैं उनको हम लोग लिखेंगे यहाँ पर। तो दो ही एसेट्स फिलहाल मुझे दिख रहे हैं, एक स्टॉक और एक डेटर। तो स्टॉक और डेटर को हम लोग लिख देते हैं। स्टॉक है, ओपनिंग स्टॉक है पच्चीस सौ रुपया, तो वो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हम लोगों ने लिख दिया। एंड ओपनिंग डेटर जो है वो फोर्टीन हंड्रेड, दोनों को लिख कर यहाँ पर बाहर आप कर दीजिए थर्टी नाइन हंड्रेड। इसके बाद जो सेकंड स्टेप है वो है गुड्स सेंड टू ब्रांच। जितना भी हम लोगों ने गुड्स सेंड किया है ब्रांच को तो वो आप लिख दीजिए। यहाँ पर गुड्स सेंड टू ब्रांच आपको थोड़ा सा नीचे मिलेगा।
18,200। तो इसको आप यहाँ पर लिख दीजिए। ये दो स्टेप हो गए। आपको थर्ड स्टेप में फिर एक्सपेंसेस वगैरह लिखने, ये 18,200 है। एंड फिर उसके बाद आप एक्सपेंसेस देखिए, तो आप देखिएगा कि एक्सपेंसेस पेड बाय एचओ जो है उसको आपको लिखना है। तो एक्सपेंसेस पेड बाय एचओ को आप लिखेंगे बैंक अकाउंट, और यहाँ जो एक्सपेंसेस है वो सोलह सौ चालीस रुपये हो गए। अब एक्सपेंसेस पेड बाय ब्रांच जो है वो पेटी एक्सपेंस है, उसका मैं अभी आपको करके दिखाऊंगा। एंड उसके बाद जो फोर्थ स्टेप है वो आपको यहाँ पर लिखना है कि कितना कैश सेंड किया गया किसको, हेड ऑफिस को। तो ये जो क्वेश्चन है थोड़ा सा स्पेशल है, यहाँ पर आपको कैश सेल्स और फ्रॉम डेटर नहीं लिखना है, क्योंकि क्वेश्चन में गिवन है साफ साफ cash send to H O fifteen thousand, मतलब क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है कि कैश जो है पंद्रह हज़ार हेड ऑफिस को भेजा गया, तो आप वही अमाउंट लिखेंगे। जनरली हम लोग इस क्वेश्चन में गलती ये करते हैं कि cash sales and cash collected from debtor को ऊपर लिख देते हैं, तो हमसे थोड़ा सा गलत हो जाता है। फिर उस क्वेश्चन को थोड़ा अलग तरीके से हमें बनाना पड़ेगा। बट यहाँ पर जब क्वेश्चन में साफ साफ गिवन है कि cash send to H O fifteen thousand, तो उसी को आपको बस लिख देना है। And then balance carried down में एक स्पेशल चीज़ आ जाएगा यहाँ पर। अब ये क्या आएगा आप ये सोचिए। देखिए क्वेश्चन में लिखा हुआ फर्नीचर भी परचेज किया गया ब्रांच मैनेजर के द्वारा, इसका मतलब फर्नीचर का भी क्लोजिंग बैलेंस आएगा और एक कैश का भी क्लोजिंग बैलेंस आएगा। पेटी कैश भी आप इसको लिख सकते हैं। तो ये मैं आपको वर्किंग नोट में अभी करके दिखाऊंगा। जो स्टॉक है उसका क्लोजिंग स्टॉक तो गिवन है क्वेश्चन के सबसे ऊपर में तीन हज़ार रुपये, एंड क्लोजिंग डेटर भी गिवन है वन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़, ये भी गिवन है। अब ये फर्नीचर कितना आएगा, तो फर्नीचर परचेज किया गया बारह सौ, उस पर हम लोग मान के चलेंगे कि कोई डेप्रिसिएशन नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पे डेप्रिसिएशन का रेट गिवन नहीं है, होता तो आप लिख देते। और कैश के लिए आपको एक वर्किंग नोट करना पड़ेगा। तो यहाँ तक तो हम लोगों ने चार स्टेप लिख दिया पूरा। अब हमें प्रॉफिट निकालना है और क्वेश्चन में फिर से गुड्स को सेंड किया गया है लोडेड प्राइस पे, तो यहाँ पर लोडिंग आपको रिमूव करना है कहाँ कहाँ से, तो ये जहाँ कहीं भी स्टॉक होगा उसका ऑपोजिट साइड में। मैंने आपको बताया था कि ओपनिंग स्टॉक का जब आप लोडिंग रिमूव करते हैं तो आप लिखते हैं स्टॉक रिजर्व, तो मैं आपकी बार रेड पेन से लिख देता हूँ स्टॉक रिजर्व। जैसे दो हज़ार पाँच सौ है तो इसका अगर प्रॉफिट आपको रिमूव करना है तो पच्चीस परसेंट कॉस्ट प्लस, तो पच्चीस बटे एक सौ पच्चीस, twenty five upon one twenty five, तो इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा पाँच सौ रुपया। और गुड्स सेंड टू ब्रांच का अगर लोडिंग रिमूव करना होता है तो हम लोग लिखते हैं गुड्स सेंड टू ब्रांच ही, तो यहाँ पे मैं शॉर्टकट लिख देता हूँ जी एस मतलब goods send to B R मतलब ब्रांच। अब एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड है, इसको भी आप twenty five upon one twenty five करेंगे और इसका कैलकुलेशन आप करिए तो आ जाएगा ये फाइव मतलब थ्री सिक्स एंड ये आ जाएगा फोर, तो थ्री सिक्स फोर जीरो ये आ जाएगा।
इसके बाद जो क्लोजिंग स्टॉक है उसका भी लोडिंग आपको डेबिट साइड में रिमूव करना है। तो यहाँ पर आप लिखिए स्टॉक रिजर्व, ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक का लोडिंग रिमूव करने के लिए स्टॉक रिजर्व। तो यहाँ पर तीन हज़ार है तो तीन हज़ार का आप पच्चीस अपॉन में वन ट्वेंटी फाइव कीजिए एंड then आ जाएगा सिक्स हंड्रेड। फिर उसके बाद आपको प्रॉफिट निकालना है, लेकिन अभी हम लोगों के पास कैश का बैलेंस आया नहीं है, इसके लिए हम लोग को एक कैश अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो पहले ऐसा करते हैं डेटर अकाउंट भी बना लेते हैं, जिससे हमें ये पता चले कि डेटर से कितना कैश कलेक्ट हुआ है, सो that उस अमाउंट को भी हम लोग कैश अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो ये ब्रांच डेटर अकाउंट बना लेते हैं। अभी पहले भी मैंने ब्रांच डेटर अकाउंट बनाया था और मैंने उसमें बताया था कि जो ओपनिंग बैलेंस है उसको आप डेबिट साइड में लिखिए, क्योंकि डेटर हम लोगों के लिए एसेट्स है तो इसका बैलेंस डेबिट ही होगा, और जिन बातों से डेटर बढ़ेगा उनको डेबिट में लिखना है, जिन बातों से डेटर कम होगा उसको क्रेडिट में लिखना है। तो यहाँ पर देखिए ओपनिंग बैलेंस जो है वो फोर्टीन हंड्रेड है, क्वेश्चन में भी आपको दिख रहा होगा, तो फोर्टीन हंड्रेड एंड then यहाँ पर आपको टू सेल्स अकाउंट लिखना है, लेकिन क्रेडिट सेल्स केवल लिखना है, क्योंकि जब कभी भी हम क्रेडिट सेल करते हैं तो डेटर हमारा बढ़ जाता है। तो क्रेडिट सेल जो है वो सेवन थाउजेंड क्वेश्चन में गिवन है, सेवन थाउजेंड लिखा। इसके बाद यहाँ पर आप बाय कैश अकाउंट आप लिखेंगे, वही हमें निकालना भी है, ये हमारा बैलेंसिंग फिगर हो जाएगा। और क्वेश्चन में गिवन तो है नहीं, तो कैश अकाउंट आप लिख दीजिए और फ्रॉम डेटर आप लिख दीजिए यहाँ पर, या नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा। नीचे आप बैलेंसिंग फिगर लिख दीजिएगा यहाँ पर आप ब्रैकेट में, और यहाँ पर आप लिखिए बाय बैलेंस कैरिड डाउन, मतलब ये जो है बैलेंस कैरिड डाउन मतलब डेटर का क्लोजिंग बैलेंस। तो डेटर का जो क्लोजिंग बैलेंस है वो है एटीन हंड्रेड एंड then आप इसको बैलेंस कीजिए तो ये आ जाएगा आठ हज़ार चार सौ। एंड आठ हज़ार चार सौ में जब आप एटीन हंड्रेड को माइनस करेंगे तो यहाँ पर आप पहले लिख दीजिए आठ हज़ार चार सौ और इसमें से इसको माइनस कीजिए तो आ जाएगा छः हज़ार छः सौ। एंड then आप यहाँ पर लिख दीजिए बैलेंसिंग फिगर, मतलब ये जो आपने छः हज़ार छः सौ निकाला ये बैलेंस करके निकाला है। सो आपको पता लग गया कि डेटर से कितना बैलेंस है, छः हज़ार छः सौ, मतलब डेटर से आपको छः हज़ार छः सौ मिले। इस क्वेश्चन में हम लोग गलती यही करते हैं कि ये छः हज़ार छः सौ हम लोग Branch Account में ट्रांसफ़र कर देते हैं, जो कि हमें नहीं करना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन में साफ साफ गिवन है cash send to head H head office पंद्रह हज़ार। अब आपको यहाँ पर एक Branch Account, ब्रांच का कैश अकाउंट भी बनाना पड़ेगा। तो जो पेटी कैश है उसको फ़िलहाल हम लोग नील मान लेते हैं, क्योंकि ओपनिंग पेटी कैश का कोई बैलेंस तो क्वेश्चन में गिवन है नहीं। एंड यहाँ पर मैं लिख देता हूँ पर्टिकुलर्स वगैरह, ऊपर डेटर अकाउंट में भी आप लिख देंगे तो सही रहेगा।
सो ये क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा हो गया। और बैलेंस कैरिड डाउन के बाद जिन बातों से कैश बढ़ेगा उनको आपको डेबिट में लिखना है। जैसे डेटर से पैसा मिला ब्रांच को छः हज़ार छः सौ रुपया, तो इसको फिर आपको डेबिट में लिखना है क्योंकि ब्रांच के पास पैसे आए, तो यहाँ पर लिखेंगे to debtors account. Branch debtor भी आप लिख सकते हैं। उसके बाद कैश सेल करने से भी ब्रांच के पास पैसे आया होगा, तो टू सेल्स अकाउंट यहाँ पर लिखेंगे। कैश सेल्स दस हज़ार आठ सौ है, मैं ब्रैकेट में लिख देता हूँ कि ये कैश सेल्स है दस हज़ार आठ सौ, तो यहाँ पर आप लिख दीजिए दस हज़ार आठ सौ। और इसके बाद जिन बातों से कैश कम होगा उनको क्रेडिट में लिखना है। तो आप देखिए ब्रांच ने जो एक्सपेंस किया है वो एक सौ बीस रुपया किया है, तो आप यहाँ पर लिख दीजिए पेटी कैश, या आप एक और भी चीज़ आप लिख दीजिए कि ब्रांच को हमने पैसा कितना भेजा था उसको आप लिख दीजिए। नहीं, रेमिटेंसेज आप नहीं लिखिएगा, आप इसकी जगह जो है Branch Account ही डायरेक्टली रेमिटेंसेज में काट देता हूँ। तो यहाँ पर आप लिख दीजिए Branch Account. अगर ब्रांच ने हेड ऑफिस को पैसा भेजा तो ब्रांच के पास पैसा कम हुआ होगा, इसीलिए मैंने यहाँ पर लिख दिया Branch Account. मैंने कहा जिन बातों से कैश कम होगा उसको कैश अकाउंट के क्रेडिट में लिखते हैं। तो जैसे पंद्रह हज़ार भेजा था तो वो लिख दिया। अच्छा, फर्नीचर भी हम लोगों ने ख़रीदा था उसको हम लोग लिख देते हैं, तो बाय फर्नीचर बारह सौ, और उसके बाद हम लोग यहाँ पर लिखेंगे बाय पेटी कैश, ये एक्सपेंसेस जो ब्रांच ने किए थे एक सौ बीस, इनको भी आपको यहाँ पर लिख देना है, तो एक सौ बीस लिखा। एंड then अब आप यहाँ पर लिखेंगे बाय बैलेंस के, और तो कोई आइटम है नहीं कैश से रिलेटेड। सो अब आप यहाँ पर एक बार देख लीजिए, कोई नहीं है, तो यहाँ पर बैलेंस कैरी डाउन आप लिख दीजिए और इन सबको टोटल कीजिए, तो ये आ जाएगा सत्रह हज़ार चार सौ, और सत्रह हज़ार चार सौ में से फिर आपको पंद्रह हज़ार और एक हज़ार दो सौ और एक सौ बीस को आपको माइनस करना है, तो ये आ जाएगा वन थाउजेंड एट्टी आ जाएगा। तो यहाँ पर आप लिख दीजिए वन जीरो एट जीरो। अब ये जो क्लोजिंग बैलेंस है इसको आप Branch Account में यहाँ पर आप लिखेंगे तो जाकर ये क्वेश्चन आपका सही होगा। और गलती इसमें यही होती कि हम लोग कैश कलेक्टेड फ्रॉम डेटर भी ऊपर में लिख देते। ये वर्किंग नोट अगर आप यहाँ पर डाल दीजिएगा वर्किंग नोट टू, और तब जाकर आप वहाँ पर ट्रांसफ़र कर दीजिएगा। तो ये थोड़ा सा बड़ा सा क्वेश्चन है, फिर भी हम लोगों ने सॉल्व किया अच्छे से। सो अब इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। जैसे तीन एक चार एक पाँच एक छः हज़ार और एक सात हज़ार, यहाँ पर टोटल कर लेते हैं। तो ये टोटल जो है ये आ जाएगा सेवन थाउजेंड एट्टी, और फिर उसके बाद आपको प्रॉफिट भी कैलकुलेट करना है यहाँ पर, एंड then लिखेंगे टू ब्रांच प्रॉफिट और ट्रांसफ़र कर देंगे जनरल पीएल में। यहाँ पे इसको मैं एक बार टोटल कर लेता हूँ, तो ये सेवन थाउजेंड जीरो एट जीरो। और फिर जब आप इसको टोटल करेंगे तो क्रेडिट साइड बड़ा है तो इसका मतलब प्रॉफिट हुआ। तो ये टोटल आप यहाँ पर लिख दीजिए, आ जाएगा पंद्रह तीन अठारह सात बाईस, अठारह सात पच्चीस छब्बीस, छब्बीस हज़ार दो सौ बीस, यहाँ पे भी छब्बीस हज़ार दो सौ बीस। एंड then इसमें से आप इसको माइनस कीजिए तो ब्रांच प्रॉफिट, और उसके बाद आप लिखेंगे transfer to general PL, and then आ जाएगा यहाँ पर, आप एक बार कैलकुलेट कर लीजिएगा, तो मैं एक बार कर लेता हूँ कैलकुलेट, उसके बाद ये सही है ना, ओके। सो ये आ जाएगा वन थाउजेंड एट हंड्रेड एट्टी, ये प्रॉफिट आ जाएगा। तो आई होप अब आपको Branch Account थोड़ा सा आसान लग रहा होगा, एट Invoice Price वाला भी, इसको आप अच्छे से नोट भी कर लीजिए और इस क्वेश्चन को आप खुद से बनाकर भी देखिए। इसके बाद अगर आपके पास बुक है तो उसके कुछ एग्जाम्पल वगैरह आप देखेंगे तो फिर आपको Branch Account at cost price and Branch Account at Invoice Price easy ज़रूर लगेगा। तो आज की एक क्लास में हम लोग इतना ही करते हैं। नेक्स्ट क्लास में फिर हम लोग Branch Account में स्टॉक एंड Debtor Method को स्टार्ट करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching the video. We will continue in the next class. Thank you so much. Goodbye.